आप सभी का हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, कभी भी भूल कर भी हमें फ्रिज में यह दो चीज़ें एक साथ नहीं रखनी चाहिए। पूजनीय पंडित जी ने अपनी श्री शिव महापुराण कथा में इस उपाय का वर्णन किया है। इस विशेष वर्णन को आज हम इस वीडियो में जानेंगे, लेकिन उससे पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आवाज़ को सुन रहे हैं, तो चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए। कौन सी वह दो चीज़ें हैं? सबसे पहले तो नींबू और मिर्च। जी हाँ, आपने अक्सर देखा होगा कि लोग अपनी दुकान के बाहर, घर के बाहर, शोरूम के बाहर नींबू और मिर्च को एक साथ लटका देते हैं। ऐसा क्यों करते हैं, इसके पीछे का राज आप शायद नहीं जानते होंगे। आप सभी जानते हैं कि लक्ष्मी जी दो बहनें हैं, एक देवी लक्ष्मी है, दूसरी दरिद्रता है। और ऐसा माना जाता है और विष्णु पुराण में भी वर्णन किया गया है, शिव महापुराण में भी वर्णन किया गया है कि जहाँ पर जिस घर में देवी लक्ष्मी वास करती हैं वहाँ पर फिर देवी दरिद्रता वास नहीं करती हैं। ऐसे घर में जहाँ पर कि घर के मुख्य द्वार पर नींबू और मिर्च को एक साथ लटका दिया जाता है तो वहाँ पर देवी दरिद्रता फिर कभी भी वास नहीं करती हैं। वहाँ पर ऐसे घर में देवी लक्ष्मी का वास माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि जिस घर में देवी लक्ष्मी का वास होता है वहाँ फिर देवी दरिद्रता वास नहीं करती हैं, यानी कि जाती नहीं है। इसीलिए अक्सर देखा जाता है कि नींबू और मिर्च को घर के मुख्य द्वार पर लटकाया जाता है, दुकान के बाहर लटकाया जाता है, शोरूम के बाहर लटकाया जाता है। ऐसा इसलिए किया जाता है कि नींबू और मिर्च देवी दरिद्रता को अपनी ओर आकर्षित करती हैं और जब हम घर के बाहर, दुकान के बाहर नींबू और मिर्च को एक साथ लटका देती हैं तो क्या होता है, देवी दरिद्रता वहाँ तक आती तो हैं लेकिन वहाँ से वापस चली जाती हैं उल्टे पैर। और यदि हम यह गलती अपने घर के फ्रिज में करते हैं या रसोई घर में करते हैं, बहुत बार देखा जाता है कि जब भी हम बाज़ार से नींबू और मिर्च को लेकर आते हैं तो एक साथ उन्हें रख देते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। एक साथ रखते ही देवी दरिद्रता क्या होती है, घर की ओर आकर्षित होती हैं और वहाँ पर वास कर लेती हैं। और जब आप जितनी भी कमाई कर लें वह एकत्रित कभी नहीं हो पाती है। चाहे आप हज़ार रुपये कमाएं तो पंद्रह सौ खर्च होंगे, एक रुपये कमाएं तो दो रुपये आपका खर्चा हो जाएगा। ऐसे में नींबू और मिर्च को घर के मुख्य द्वार पर लटकाएं, दुकान के बाहर लटकाएं, पर कभी भी भूल कर भी एक साथ आप फ्रिज में ना रखें, ना ही कोई डलिया में एक साथ रसोई घर में रखें। फिर क्या करेंगे आप, क्या खाना छोड़ देंगे? नहीं, ऐसा आपको बिल्कुल भी नहीं करना है। आप लेकर आइए, नींबू भी लाइए, मिर्ची भी लाइए, लेकिन उन्हें अलग-अलग स्थान पर रखिए। जैसे कि यदि आप फ्रिज में रख रहे हैं तो नींबू को नीचे रखें और मिर्ची को ऊपर की तरफ, दरवाजे की तरफ ऊपर रख दें कोने में, और नींबू को नीचे की तरफ कोने में रख दें, या फिर नीचे मिर्ची को रख दें, ऊपर नींबू को रख दें। और डलिया में यदि आप बाहर, बाहर रख रहे हैं, रसोई घर में बाहर, तो भी उन्हें अलग-अलग ही आपको रखना है, क्योंकि आप जानते हैं अब कि नींबू और मिर्ची को जब हम साथ में रखते हैं तो देवी दरिद्रता हमारी ओर आकर्षित होती है और हमारे घर पर कब्जा कर लेती हैं और धीरे-धीरे कंगाली छा जाती हैं। तो आज आपने इस वीडियो में जाना पूजनीय गुरुजी ने बताया है कि नींबू और मिर्ची को साथ में क्यों नहीं रखना चाहिए। मैं आशा करती हूँ आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा, उपाय या जानकारी आपको समझ में आई होगी। उपाय अच्छा लगा हो तो हमारी वीडियो को तुरंत ही लाइक कर शेयर कर दें और स्त्रियां खासकर यह गलती ना करें, क्योंकि महिलाएं ही रसोई घर को संभालती हैं। धन्यवाद दर्शकों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय माँ लक्ष्मी।